मकर राशि वाले दोस्तों, वर्ष 2022 के अंतिम तीन माह october, november और दिसंबर आपकी राशि के लिए बहुत शुभ और महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। इस अवधि में आपकी राशि पर काफी सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। ब्रह्मांड के महत्वपूर्ण ग्रह अक्टूबर से आपकी राशि के भाग्य स्थान से सफर शुरू कर कर्म भाव से होते हुए लाभ भाव पर संचार करेंगे। इसलिए यह फेस्टिव सीजन का समय आपके लिए अत्यधिक लाभप्रद रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर Rajesh kalia हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मकर राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? मेरे वह दोस्त जो ठीक नहीं है, चिंता का कोई विषय नहीं है। तेईस अक्टूबर से आप अपनी राशि पर चल रही साढ़े साती के प्रकोप से काफी हद तक राहत महसूस करेंगे। इस अवधि में आपको भाग्य और कर्म का पूर्ण सुख एवं सहयोग प्राप्त होगा। जैसे जैसे समय व्यतीत होता जाएगा, आय एवं लाभ की स्थिति भी मजबूत होती जाएगी। इसके अलावा राशि स्वामी शनि का वक्री अवस्था से मार्गी होना सबसे बड़ी राहत लेकर आएगा। पिछले लंबे समय से शनि वक्री अवस्था में आपकी राशि के बाधक स्थान की ओर अग्रसर है। दोस्तों, इससे हर कार्य में विघ्न और बाधा जैसी स्थिति पैदा हो रखी है। अनावश्यक मानसिक अशांति और खर्चों में वृद्धि तनाव पैदा कर रही है। शनि की वक्र अवस्था से लक्ष्मी आपके पास नहीं आ रही, बल्कि आपसे दूर जा रही है। वक्री शनि की वक्र दृष्टि अधिक घातक बनी हुई है। जहां जहां पर शनि की वक्र दृष्टि पड़ रही है, उस भाव से संबंधित भी काफी नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रही है। प्रथम भाव से शनि की तृतीय, सप्तम और दशम भाव पर वक्र दृष्टि पड़ रही है। इससे दाम्पत्य जीवन में सुख शांति की कमी महसूस हो रही है। जीवन साथी के साथ छोटी-छोटी बातों से मतभेद पैदा हो रहे हैं। कार्य क्षेत्र में भी सुख चैन प्रभावित हो रखा है। अब तेईस अक्टूबर से शनि के मार्गी होने से इसके विपरीत होगा, विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश होगा। धन के आवागमन में वृद्धि होगी, खर्चों में कमी आएगी, व्यर्थ की मानसिक अशांति से छुटकारा मिलेगा। राशि स्वामी शनि के सीधा चलने से शनि की वक्र दृष्टियों से भी राहत मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में सुख शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। जीवन साथी के साथ पुराने गिले शिकवे और मनमुटाव दूर होंगे। कार्य क्षेत्र में पेश आ रही परेशानियों से भी छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, आपकी राशि पर महत्वपूर्ण बदलाव अक्टूबर माह के शुरुआती दो सप्ताह के बाद शुरू हो जाएगा। शुरुआती दो सप्ताह मिले जुले रहेंगे, क्योंकि इस समय ग्रहों का कोई राशि परिवर्तन नहीं है। एक एक करके सभी ग्रहों की बात करेंगे। शुरुआत करते हैं ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य से। सतारह अक्टूबर तक सूर्य भाग्य स्थान पर बुध और शुक्र के साथ संचार करेगा। भाग्य स्थान पर बुध आदित्य योग का निर्माण महत्वपूर्ण है। विद्यार्थियों, और बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों को इसका लाभ मिलेगा। यह योग बुद्धि बल में वृद्धि करने वाला है। सतारह अक्टूबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर कर्म भाव में प्रवेश कर जाएगा। कर्म भाव पर सूर्य के बेहतर परिणाम देखने को मिलते हैं। सूर्य नीच भंग राजयोग का निर्माण भी कर रहा है। सूर्य की यह स्थिति यश, पद, प्रतिष्ठा सब कुछ दिलाएगी। सरकार, राज्य, मान सम्मान, उच्च पदवी, पिता और आरोग्यकारक सूर्य का कर्म भाव पर संचार सूर्य के बल में वृद्धि करेगा। आरोग्यकारक सूर्य की मजबूत स्थिति से रोगों का नाश होगा, शारीरिक आरोग्यता प्राप्त होगी। पिता का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। सरकारी सहयोग में भी वृद्धि होगी। दोस्तों, खासकर कार्यस्थल पर नौकरी पेशा दोस्तों के अपने से वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। वह भी आपसे मित्रतापूर्ण व्यवहार करेंगे तथा सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। उनके सहयोग से अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। कर्म भाव पर सूर्य सतारह अक्टूबर से लेकर सोलह नवंबर तक संचार करेगा। सोलह नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर आपकी राशि के लाभ भाव में प्रवेश कर जाएगा। लाभ भाव पर सूर्य का संचार हर प्रकार से लाभप्रद है। जिस भाव के नाम से ही लाभ झलकता हो, उस भाव पर सूर्य का संचार विभिन्न प्रकार के लाभ प्रदान करेगा। सूर्य की यह स्थिति अत्यधिक उत्तम रहेगी। सूर्य की लाभप्रद स्थिति से सरकार और पिता के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। सरकारी सहयोग से आपके अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। व्यापार में भी सरकारी नीतियों से लाभ होगा। पदोन्नति की इंतजार में बैठे नौकरी पेशा दोस्तों की इस समय इंतजार सफलतापूर्वक संपन्न हो सकती है। आपके रोब और रुतबे में वृद्धि होगी। लाभ स्थान पर सूर्य का मित्र राशि पर संचार मित्रों के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा करेगा। मित्र सहयोग करने के लिए हर समय तत्पर रहेंगे। दोस्तों, फेस्टिव सीजन में लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र की बात ना करें तो सब कुछ फीका है। शुक्र की बात करना भी बहुत आवश्यक है। अक्टूबर माह की शुरुआत में शुक्र आपकी राशि के भाग्य स्थान से अपना सफर शुरू करेगा। भाग्य स्थान पर शुक्र नीच भंग राजयोग का निर्माण कर रहा है। शुक्र की कृपया अक्टूबर से ही मिलनी शुरू हो जाएगी। संतान सुख में वृद्धि होगी। विद्यार्थियों को भी पंचम भाव के स्वामी शुक्र की शुभता का लाभ मिलेगा। खासकर प्रेमियों को प्रेम संबंधों के मामले में भाग्य का सहयोग मिलेगा। प्रेम प्यार और रोमांस कारक शुक्र का भाग्य भाव पर संचार भाग्य के सहयोग से प्रेम संबंधों को मधुर, मजबूत तथा पक्के रूप से स्थापित करेगा। सिंगल दोस्तों के प्रेम जीवन में इस फेस्टिव सीजन में नए प्रेम प्रसंग की शुरुआत हो सकती है। मनपसंद साथी का प्रेम जीवन में आगमन हो सकता है। अठारह अक्टूबर से लेकर ग्यारह नवंबर तक शुक्र आपकी राशि के कर्म भाव अपने ही भाव पर संचार करेगा। कर्म भाव पर स्वग्रही शुक्र मालव्य नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण भी करेगा।
रोजगार की तलाश कर रहे दोस्तों के लिए यह समय महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों, आपकी मेहनत और प्रयासों से रोजगार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र में स्त्री पक्ष का सहयोग और मार्गदर्शन सफलता दिलाएगा। 11 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर तक शुक्र की स्थिति अत्यधिक लाभप्रद रहेगी, क्योंकि इस समय शुक्र लाभ भाव पर संचार करेगा। लाभ भाव पर शुक्र का संचार सुखों में वृद्धि करेगा, भौतिक सुखों का विस्तार होगा। लाभ भाव पर शुक्र के संचार से अत्यधिक उत्तम फल देखने को मिलेंगे। स्त्री पक्ष के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। 5 दिसंबर के बाद शुक्र व्यय भाव पर संचार करेगा। इस समय लग्जरी गैजेट्स, महंगे फोन या वाहन के संबंध में कोई व्यय कर सकते हैं। घूमने फिरने, मौज मस्ती करने और शौक पूर्ति के कार्यों पर भी व्यय करेंगे। आपकी राशि के लिए शुक्र पंचम भाव का स्वामी भी है, इसलिए संतान, शिक्षा और प्रेमी जन के संबंध में भी व्यय करेंगे। प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने और यात्रा करने के अवसर पैदा होंगे। बात करें बुध की तो आपकी राशि के लिए बुध भाग्यभाव का स्वामी है। भाग्यभाव का स्वामी बुध 26 अक्टूबर तक भाग्यभाव अपने ही भाव पर संचार कर भाग्य को मजबूती प्रदान करेगा। दोस्तों, 26 अक्टूबर को बुध भाग्य भाव से आगे का सफर शुरू कर देगा। 26 अक्टूबर से लेकर 13 नवंबर तक बुध कर्म भाव पर संचार करेगा। भाग्य भाव के स्वामी बुध का कर्म भाव पर संचार भाग्य और कर्म को मजबूती प्रदान करेगा। दोनों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में आपको भाग्य और बौद्धिक योग्यता का बहुत लाभ मिलेगा। आप अपनी बौद्धिक योग्यता और कार्यकुशलता से कार्य क्षेत्र के रास्ते पेश आ रही परेशानियों को सरलता से दूर कर लेंगे। 13 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक बुध भी लाभ स्थान पर संचार करेगा। इस अवधि में शुक्र और बुध दोनों मित्र ग्रहों का लाभ पर संचार मित्रों के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा करेगा। नए मित्र बनेंगे, पुराने मित्र भी सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। बुध का लाभ आप पर संचार बुद्धि, वाणी और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ करवाएगा। कंसल्टेंसी और ब्रोकरेज से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों को भी विशेष लाभ मिलेगा। ब्रोकरेज से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों को कमीशन के रूप में मोटा मुनाफा हो सकता है। दोस्तों, 3 दिसंबर को बुध राशि परिवर्तन कर द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएगा तथा विपरीत राजयोग का निर्माण करेगा। विदेश से जुड़े या जुड़ने की इच्छा वाले दोस्तों के लिए बुध की यह स्थिति सकारात्मक रहेगी। भाग्य के सहयोग से विदेश से तार जुड़ेंगे। 24 नवंबर को गुरु के मार्गी होने से भी विदेश संबंधी दूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे।
बात करें पराक्रमी मंगल की तो इस अवधि में मंगल केवल दो भावों, पंचम और छठे भाव पर संचार करेगा। 16 अक्टूबर से लेकर 13 नवंबर तक मंगल शत्रु स्थान पर संचार करेगा। शत्रु स्थान पर इस अवधि में मंगल शत्रुओं पर विजय सुख प्रदान करेगा। शत्रु स्थान पर मंगल शत्रु नाशक का कार्य करता है। आपके पराक्रम से शत्रु भयभीत रहेंगे। शेष समय मंगल पंचम भाव पर संचार करेगा, इसलिए क्रोध, वाणी और व्यवहार पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। खासकर प्रेमी जन से बात करते समय वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान दें। जल्दबाजी और उतावलेपन में कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें। दोस्तों, कुल मिलाकर यह अंतिम तीन माह आपकी राशि के लिए बहुत महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आएंगे। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।